आइए देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। सही विकल्प चयन कीजिए। सही विकल्प चयन कीजिए में सबसे फर्स्ट जो क्वेश्चन है, 10 जनवरी उन्नीस सौ छियासठ को ताशकंद में मृत्यु हुई थी। किसकी हुई थी? तो आप जानते हो बच्चों कि ताशकंद में मृत्यु हुई थी लाल बहादुर शास्त्री की। ठीक है, तो इसमें सा वाला ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद अगला वाला जो क्वेश्चन है कि तमिलनाडु के गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री कौन थे? तो इसमें आ जाएगा आ वाला ऑप्शन कि सी एम अन्नादुराई, ये इसका फर्स्ट वाला ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद मेन काइंड के संस्थापक थे, तो इसमें सा वाला ऑप्शन आ जाएगा राम मनोहर लोहिया। जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? तो इसमें आ जाएगा आ वाला ऑप्शन लाल बहादुर शास्त्री ने दिया था ये नारा। उसके बाद प्रीवी सर्स की समाप्ति हुई थी, कब हुई थी? उन्नीस सौ चौंसठ में हुई थी। ठीक है, इसको इंदिरा गांधी ने समाप्त किया था। प्रीवी सर्स, प्रीवी वर्ष, जिसको कि राजा महाराजाओं को जो वेतन भत्ते मिलते थे पहले सरकार के द्वारा, उसे बोला जाता है प्रीवर्ष। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर सत्य असत्य कथन का चयन करना है। तो यहाँ पर दिया है चौदह बैंकों के राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ उनसत्तर में हुआ था, तो बिल्कुल ये सही बात है, तो इसमें आ जाएगा सत्य आ जाएगा इसमें। ठीक है, उसके बाद अगला वाला जो क्वेश्चन है, पंडित नेहरू का निधन सत्ताईस मई उन्नीस सौ चौंसठ को हुआ, तो ये भी बिल्कुल राइट बात है। प्रारंभ में कांग्रेस का चुनाव चिन्ह दो बैलों की जोड़ी थी, तो ये भी राइट है। उसके बाद श्रीमती इंदिरा गांधी की हत्या इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को हुई थी, तो बिल्कुल ये भी राइट बात है। उसके बाद जो फिफ्थ वाला ऑप्शन है कि देश के वर्तमान प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी है, तो ये एक असत्य कथन है, तो इस पर असत्य पर हम जाएंगे। उसके बाद अगले वाले क्वेश्चन पर हम चलते हैं। बाद अगले वाले क्वेश्चन में खाली स्थान की पूर्ति कीजिए है। वीवी गिरी देश के राष्ट्रपति तक रहे, तो कब तक रहे थे वो? उन्नीस सौ चौंसठ से लगाकर उन्नीस सौ चौहत्तर तक वो देश के राष्ट्रपति रहे थे।
क्या सुविधा है फिर से बताइए।
उसके बाद अगले वाले क्वेश्चन में कि प्रीवी पर्स की समाप्ति इंदिरा गांधी ने की थी। किसने की थी? इंदिरा
तो बच्चों, पढ़ाई में Doubts आते हैं, सॉल्व नहीं हो पा रहे, घबराओ मत, इसका सोल्यूशन है Doubtnut App। जिस भी सवाल में आपको डाउट है उसकी फोटो खींचो, क्रॉप करो और 5 सेकंड के अंदर अंदर आपको उसका Video solution मिल जाएगा, वो भी बिल्कुल फ्री में। यानी अब आप पूछिए अपने अनलिमिटेड सवाल कहीं भी कभी भी। अब चाहे आपका सवाल क्लास छठी से 12वीं, IIT-JEE या NEET का हो, या फिर CBSE, UP, Bihar, Rajasthan या अन्य State Board का हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, physics, chemistry, maths, biology, science, आपके सभी सवालों के जवाब आपको मिलेंगे सिर्फ Doubtnut App पर। साथ ही डाउटनट पर चल रही है क्लास 9वीं से 12वीं, IIT-JEE और NEET के बच्चों के लिए Online Classes, जिसका हिस्सा बनकर देश के सभी राज्यों से बच्चे लेकर आए रैंक 1। तो आज ही Doubtnut App install करो, अपने सभी Doubts भगाओ और टॉप रैंक ले आओ।
गांधी आ जाएगा इसमें।
उसके बाद इंदिरा हटाओ नारा किसने दिया था? तो ये दिया था विपक्ष ने। किसने दिया था? विपक्ष ने ये नारा दिया था, इंदिरा हटाओ। उसके बाद कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो इसमें आ जाएगा व्योमेश चंद्र बनर्जी। तो व्योमेश चंद्र बनर्जी कैसे लिखते हैं मैं आपको थोड़ी देर में बताने वाला हूँ। उसके बाद अगले वाले क्वेश्चन में भारत का सबसे पुराना राजनीतिक दल है, तो आप जानते हो बच्चों भारतीय राष्ट्रीय जो कांग्रेस है वो भारत का सबसे पुराना राजनीतिक दल है। तो यहाँ पर देख सकते हैं हम खाली स्थान के सभी आंसर। तो बच्चों आप यहाँ पर देख सकते हो कि खाली स्थान भरो का पूरा आंसर यहाँ पर दिया है, तो यहाँ से आप लिख सकते हो। अगले वाले क्वेश्चन पर उसके बाद बच्चों यहाँ पर इस वाले चैप्टर में एक वाक्य में उत्तर भी दिए गए हैं। और सबसे पहला जो क्वेश्चन है प्रीवी पर्स क्या है, उसके बाद दूसरा जो क्वेश्चन है दल बदल का अर्थ क्या है, ग्रैंड अलायंस क्या है, दल बदल की राजनीति कब से शुरू हुई और राजनीतिक दल के कार्य लिखना है। तो चलो आइए देखते हैं इन सभी प्रश्नों के उत्तर एक साथ। तो बच्चों आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्रीवी पर्स क्या था कि भूतपूर्व राजा महाराजाओं को दिया गया भत्ता की, दिया गया जो भत्ता है वो क्या कहलाता था, प्रीवी पर्स। ये समाप्ति जो है ये इसको हटा लेना आप। उसके बाद अगला जो है दल बदल था, तो एक दल की सदस्यता त्याग कर दूसरे दल की सदस्यता लेना दल बदल है। उसके बाद ग्रैंड अलायंस क्या है, तो गैर साम्यवादी और गैर कांग्रेसी विपक्षी दलों का गठबंधन ग्रैंड अलायंस है। उसके बाद अगला वाला जो क्वेश्चन था कि दल बदल की राजनीति कब शुरू हुई, तो उन्नीस सौ सड़सठ से हुई। उसके बाद राजनीतिक दलों के कार्य क्या थे कि जनता की समस्याओं को सरकार तक व सरकार की नीतियों को जनता तक पहुंचाने में सेतु का कार्य करना, यही राजनीतिक दलों के कार्य हैं। तो ये हो गए हमारे टोटल मिला के वस्तुनिष्ठ प्रश्न। अब हम इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर देखते हैं। उसके बाद बच्चों यहाँ पर लघुत्तरीय प्रश्नों के उत्तर दीजिए। अगला वाला जो क्वेश्चन है तो यहाँ पर जो है टोटल पाँच क्वेश्चन दिए हैं इन्होंने। और 1960 के दशक को खतरनाक दशक क्यों कहा जाता है, ये पहला वाला क्वेश्चन है। उसके बाद गरीबी हटाओ कार्यक्रम में कौन-कौन से कदम उठाए गए, भारत के आठ प्रधानमंत्रियों के नाम क्रम से लिखिए, अयाराम गयाराम को समझाइए, और गठबंधन की राजनीति क्या है। ये टोटल पाँच क्वेश्चन हैं और सभी प्रश्नों के आंसर हम अब देखने वाले हैं। तो बच्चों यहाँ पर आप देख सकते हो कि 1960 के दशक को खतरनाक दशक क्यों कहा जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा कि इस दशक में निर्धनता, असमानता, बेरोजगारी, सांप्रदायिकता एवं क्षेत्रीय विभाजन जैसे मुद्दों का उस समय कोई समाधान नहीं हो पाया था, जिससे देश में लोकतंत्र के असफल होने का डर पैदा हुआ था। इस कारण इस दशक को खतरनाक दशक कहा जाता है। उसके बाद अगला वाला जो क्वेश्चन था उसमें दिया गया है कि गरीबी हटाओ कार्यक्रम में कौन-कौन से कदम उठाए गए थे। तो इसमें क्या हुआ था कि वंचित वर्गों, विशेषताएं भूमिहीन किसान, दलित और आदिवासी, अल्पसंख्यक मुस्लिम तथा बेरोजगार नवयुवकों के बीच श्रीमती गांधी द्वारा अपने समर्थन का आधार बनाने का प्रयास किया गया था गरीबी हटाओ कार्यक्रम के अंतर्गत। तो ये इन दोनों प्रश्नों के आंसर हो गए हैं। उसके बाद भारत के आठ प्रधानमंत्रियों के नाम क्रम से हमें लिखना है। तो यहाँ पर सबसे पहले आ जाएगा जवाहरलाल नेहरू, एक हो गए हैं, दूसरे हो गए लाल बहादुर शास्त्री, तीसरे हो गए हैं इंदिरा गांधी, चौथा जो प्रधानमंत्री था हमारे देश का मोरारजी देसाई थे। उसके बाद पाँचवें नंबर के थे चौधरी चरण सिंह, उसके बाद छठवें नंबर के थे राजीव गांधी, सातवें नंबर के थे विश्वनाथ प्रताप सिंह, आठवें नंबर के चंद्रशेखर और नौवें नंबर के पीवी नरसिम्हा राव और दसवें नंबर के थे अटल बिहारी वाजपेयी। तो ये सभी प्रधानमंत्रियों के नाम क्रम से हमने दे दिए हैं, आप देख सकते हो इनको। उसके बाद आयाराम गयाराम को समझाइए। तो जैसा कि आप जानते हो बच्चों कि दल की अदला बदली करना नेताओं के द्वारा, इसे ही आयाराम गयाराम कहा जाता है। तो यहाँ पर हम इसको लैंग्वेज में देखते हैं इस आंसर को कि उन्नीस सौ सड़सठ के आम चुनावों में दल बदल कर उभर कर सामने आया, जिसने प्रदेशों में सरकार गठित करने में महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वहन किया। इस दौर में राजनीतिक निष्ठा की अदला बदली को आयाराम गयाराम कहा गया था। ठीक है, तो ये आयाराम आयाराम गयाराम की परिभाषा हो गई है। उसके बाद गठबंधन की राजनीति क्या है? तो अनेकों दलों द्वारा न्यूनतम साझा कार्यक्रम के आधार पर जिस गठबंधन का निर्माण किया जाता है, उसके आधार पर मिलकर राजनीतिक गतिविधियों को जो संचालन होता है उसी को गठबंधन की राजनीति कहा जाता है। अब अगले वाले क्वेश्चन पर चलते हैं हम। और बच्चों अगले वाले क्वेश्चन में उन्नीस सौ उनसत्तर में कांग्रेस का विभाजन क्यों और कैसे हुआ था। उसके बाद दीर्घ उत्तरी का जो सेकंड क्वेश्चन है, चौथी लोकसभा को समय से पूर्व भंग क्यों कर दिया गया था। उसके बाद थर्ड वाला जो क्वेश्चन है, श्रीमती इंदिरा गांधी का भारत के विकास में योगदान की व्याख्या कीजिए, राजनीतिक दलों की कार्य पद्धति को समझाइए और दल बदल की राजनीति की, की के कुप्रभाव की व्याख्या कीजिए। तो आइए देखते हैं इन पांचों क्वेश्चंस के आंसर, क्योंकि हर एक प्रश्न चार अंक का है और काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए।
बच्चों आप यहाँ पर देख सकते हो जो पहला जो क्वेश्चन है उसके तहत यहाँ पर जो क्वेश्चन है कि उन्नीस सौ उनसत्तर में कांग्रेस का विभाजन क्यों तथा कैसे हुआ, तो आपको पूरा आंसर हमने एक्सप्लेन करके बताया है, आप इसको कैप्चर कर सकते हो। ठीक है, ये यहाँ तक इसको, ये लास्ट है यहाँ तक, इसको पूरा कैप्चर कर लीजिए आप। उसके बाद अगले वाले क्वेश्चन पर चलते हैं हम, और अगले वाले क्वेश्चन में चौथी लोकसभा, चौथी लोकसभा को समयावधि से पूर्व भंग कराने के प्रमुख कारण क्या थे? तो इसके भी टोटल हमने चार कारण लिए हैं, आप कैप्चर कर सकते हो इसके आंसरों को। हम यहाँ पर बोल के नहीं बताएंगे इनको, वरना वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबा होने वाला है। तो यहाँ पर हमने टोटल चार कारण बताए हैं बच्चों, यहाँ देख सकते हो थर्ड वाला जो रीज़न है वो यहाँ से लगाकर यहाँ तक है, और जो फोर्थ वाला रीज़न है वो यहाँ से लगाकर यहाँ तक है। तो टोटल मिला के इसको कैप्चर आप कर सकते हो। उसके बाद अगले वाले क्वेश्चन पर चलते हैं हम। श्रीमती इंदिरा गांधी का भारत के विकास में योगदान की व्याख्या हमें करना है। तो इसकी जो स्टार्टिंग है वो यहीं से होने वाली है। जो जो आपको इम्पोर्टेंट लगे वो आपको लिख लेना है। ये चार पॉइंट के अलावा टोटल यहाँ पर दस पॉइंट बनाए गए हैं हमारे द्वारा, और इन सभी को आप कैप्चर कर सकते हो। काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और काफ़ी ज़्यादा सरल भी है कि इंदिरा गांधी ने क्या काम करवाए थे देश में। उसके बाद अगले वाले क्वेश्चन पर चलते हैं हम। राजनीतिक दल के कार्य पद्धति को समझाइए। तो मेन काम राजनीतिक दल का क्या होता है? सत्ता प्राप्त करना। उसके बाद अपनों लक, अपने लक्ष्यों की प्राप्ति करने के लिए राजनीतिक पार्टियां निम्नलिखित कार्य करती है। क्या काम करती है? चुनाव लड़ना, उसके बाद नीति बनाना, देख सकते हो आप। उसके बाद जो है कानून बनाना, देख सकते हो आप बच्चों। तो ये सारे राजनीतिक दलों की कार्य पद्धतियां हैं। उसके बाद दल बदल की राजनीति के कुप्रभाव की व्याख्या करना है लास्ट वाले क्वेश्चन में। तो किस प्रकार उन्नीस सौ सड़सठ के समय भारत में दल बदल की राजनीति स्टार्ट हो गई थी। नेता लोग एक दल को छोड़कर अन्य दलों की के प्रति राजनीतिक निष्ठा रखने लग गए थे। तो पूरा का पूरा यहाँ पर आप देख सकते हो बच्चों कि क्या-क्या कुप्रभाव थे, है ना। ये सारे कुप्रभाव, चार कुप्रभाव हमने बताए हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट और काफ़ी ज़्यादा सरल भी है, ठीक है। तो इसी प्रकार के वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे TELEGRAM चैनल को ज्वाइन कीजिए, जिसकी लिंक जो है हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। Thanks for watching this.